नमस्कार, मैं हूँ गीता ठाकुर। हिमाचल एट सेवन में आप सभी का स्वागत है। ये वक्त है हिमाचल प्रदेश की मुख्य खबरों का। कांग्रेस की राष्ट्रीय महासचिव प्रियंका गांधी हिमाचल विधानसभा चुनाव मतगणना से पहले अब सक्रिय हो गई हैं। सूत्रों की माने तो प्रियंका ने हिमाचल में मुख्यमंत्री पद के दावेदार आठ नेताओं का बायोडाटा मंगवाया है। इन आठ नेताओं के बारे में प्रदेश कांग्रेस से आठ बिंदुओं पर जानकारी मांगी गई है। इसके आधार पर हाईकमान हिमाचल का मुख्यमंत्री चेहरा तय करेगी। रुख करेंगे अगली खबर की ओर। हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा विधानसभा क्षेत्र में आजकल सियासी चर्चाओं का जो बाजार है वो काफी गर्म है, क्योंकि क्षेत्र में भाजपा के बागी होकर निर्दलीय चुनाव लड़ने वाले नेता एक साथ देखे जा रहे हैं। हाल ही में तीन बागियों ने आपस में मुलाकात की है। धर्मशाला के एक फाइव स्टार होटल में तीनों को एक साथ देखा गया है। राज्य के सबसे बड़े जिले कांगड़ा में निर्दलीय चुनाव लड़ने वाले बीजेपी के बागी नेता जसवां परागपुर से संजय पराशर, इंदौरा से मनोहर धीमान और फतेहपुर से कृपाल परमार जो है धर्मशाला स्थित एक होटल में इन सभी ने मीटिंग की है और यहाँ पर जो है सम, जो समान विचारधारा वाले बाकी बागी हैं उन्हें एक साथ लाने की रणनीति पर चर्चा की गई है। रुख करेंगे अगली खबर की ओर। हिमाचल कांग्रेस ने पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष एवं सांसद राहुल गांधी को नई सरकार के शपथ ग्रहण समारोह में शामिल होने का न्योता दिया है। कांग्रेस महासचिव विक्रमादित्य सिंह ने बुधवार को शिमला में मीडिया से बातचीत करते हुए ये कहा है कि भारत जोड़ो यात्रा के दौरान राहुल गांधी को शिमला आने का न्योता दिया गया है। प्रदेश में चुनावी नतीजे आने में अभी नौ दिन शेष हैं। विक्रमादित्य सिंह एक तरफ बहुमत की बात करते नजर आ रहे हैं तो दूसरी तरफ बागियों को साधने की बात भी कही जा रही है। रुक करेंगे अगली खबर की ओर। कांग्रेस प्रदेश में चुनाव ड्यूटी वाले कर्मचारियों के पोस्टल बैलेट वापस नहीं मिलने का मामला अब तूल पकड़ता जा रहा है। कांग्रेस ने शिकायत पर गौर नहीं करने के बाद इलेक्शन कमीशन को रिमाइंडर भी भेजा है। फिर भी कांग्रेस की शिकायत पर अगर कार्रवाई नहीं हुई तो इसके बाद जो है हाईकोर्ट जाने की चेतावनी दी गई है। कांग्रेस लीगल सेल ने बताया है कि उनकी शिकायत पर गौर नहीं किए जाने पर उन्हें अब मजबूरी में कोर्ट का दरवाजा खटखटाना पड़ेगा। उन्होंने बताया कि चुनावी ड्यूटी वाले कई कर्मचारी वोट नहीं दे पाए हैं, जबकि कर्मचारियों को वोट देने का अधिकार मिलना चाहिए। रुख करेंगे अगली खबर की ओर। कुल्लू धर्मशाला के लिए हवाई सेवा का इंतजार कर रहे लोगों के लिए अब एक राहत भरी खबर है। इन दोनों जगहों के लिए अलायंस इंडिया 9 दिसंबर से अपनी हवाई सेवाएं शुरू कर रहा है। केंद्रीय चुनाव आयोग से मिली मंजूरी के बाद अब कंपनी ने जो है कुल्लू और धर्मशाला के लिए हवाई सेवाओं का शेड्यूल तय कर लिया है और 8 दिसंबर को मतगणना के बाद कंपनी हिमाचल के इन दोनों पर्यटन स्थलों के लिए हवाई सेवा शुरू करेगी।
रुक करेंगे अगली खबर की ओर। हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी में बीते 24 घंटे से जो धरना था वो खत्म हो चुका है। हालांकि छात्र संगठन आने वाले दिनों में भी प्रशासन के खिलाफ अपना रोष प्रदर्शन जारी रखेंगे। बीती मंगलवार रात को छात्र संगठन एसएफआई के बैनर तले स्टूडेंट कैंपस में धरने पर डटे रहे। 24 घंटे के सांकेतिक धरने के माध्यम से प्रदर्शन जो है छात्र प्रशासन को सख्त संदेश जो है, जो छात्र थे वो प्रशासन को सख्त संदेश देना चाह रहे थे। रुक करेंगे अगली खबर की ओर। हिमाचल में पिछले कुछ वर्षों से में जो है साइबर क्राइम जो है उसमें बढ़ोतरी देखने को मिली है। ठगों द्वारा लोगों को ठगने के लिए नए नए तरीके अपनाए जा रहे हैं। इस दिशा में पहल करते हुए साइबर क्राइम पुलिसिंग को मजबूत करने के उद्देश्य से हिमाचल पुलिस ने cyber crime investigator badge launch किया है। ये साइबर अपराध की जांच में सहयोग करने वाले वालों को जो है पुरस्कार देने की एक नई योजना है जो इससे पहले किसी भी पुलिस ने यानी किसी भी राज्य की पुलिस ने शुरू नहीं की है। ये अवार्ड उन पुलिस अधिकारियों व कर्मियों को दिया जाएगा जिन्होंने कि इसकी जांच में उत्कृष्ट भूमिका निभाकर मामले को सुलझाया होगा। अभी के लिए बस इतना ही। जल्द लौटेंगे नई खबर के साथ।